वंदे मातरम साथियों, राजस्थान की राज व्यवस्था के अंतर्गत अपन पूरी जो राजस्थान की संपूर्ण राज व्यवस्था है उसके बारे में अध्ययन को लेकर के चल रहे हैं। तो वही बात है, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के चतुर्थ चरण के तहत राजस्थान का गठन कर दिया जाता है। और गठन करने के बाद में सबसे पहले राजप्रमुख का पद स्थापित किया जाता है, जो किसको बनाया जाता है? मान सिंह को। मान सिंह सेकंड को। कहाँ के शासक होते हैं? जयपुर के। कब से कब तक इनका कार्यकाल होता है ये याद रखना है। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास से 3 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन तक, ये अपने को ध्यान में रखना है। कड़ी को अपने को जोड़ना है। सबसे पहले कड़ी ये हो गई, दूसरी कड़ी मनोनीत प्रधानमंत्री, मनोनीत प्रधानमंत्री ये अपने को याद रखना है। मनोनीत प्रधानमंत्री जो एज ए मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री को बनाया जाता है, हीरालाल शास्त्री। ये कब अपना पद ग्रहण करते हैं? ये अपना पद ग्रहण करते हैं सात अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से पांच जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यावन तक, उन्नीस सौ इक्यावन तक। तो ये मुख्य बात हो गई। अब इनको शासन को चलाने के लिए ये क्या-क्या मुख्य कार्य करते हैं? संभागीय व्यवस्था की शुरुआत करते हैं। पांच संभाग और पच्चीस जिलों के अंतर्गत राजस्थान को बांट दिया जाता है तीस मार्च को। संभागीय व्यवस्था और पांच विभागों की भी स्थापना की जाती है उस समय। और इनके द्वारा प्रथम मंत्रिमंडल, जिसका अध्ययन अपन, अपन ने कर लिया है, प्रथम मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है, जिसमें नौ मंत्री शामिल रहते हैं। मत्स्य संघ शामिल होने के बाद में शोभाराम कुमावत को शामिल किया जाता है। और शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए ये सबसे पहले तीसरी नंबर की कड़ी जुड़ती है, मुख्य सचिव। मुख्य सचिव, सचिवालय के बारे में अपने कल पूरा अध्ययन किया भी किस प्रकार सचिवालय की शुरुआत होती है। और राजस्थान के, के जो, जो है वो प्रथम मुख्य, मुख्य सचिव की स्थापना जो है वो मतलब कहां से स्टार्ट होता है, मुख्य सचिव का पद, पद कब से स्टार्ट है होता है, तो मुख्य सचिव के रूप में तीसरी कड़ी उभर कर आती है, ये अपने को ध्यान में रखना है। के राधाकृष्णन सबसे पहले मुख्य सचिव बनाए जाते हैं, के राधा कृष्णन। कब बनाए जाते हैं? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को बनाए जाते हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो राजप्रमुख मानसिंह हो गए, मनोनीत प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री हो गए, मुख्य सचिव के राधाकृष्णन हो गए। यानी कि सात अप्रैल को तो ये अपने मनोनीत प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री अपना जो है वो, जो वो अपना पदभार ग्रहण करते हैं और प्लस छह दिन बाद ये क्या बना लेते हैं, मुख्य सचिव की नियुक्ति नियुक्ति हो जाती है और और सेक्रेटरीट की की भी स्थापना की, कर दी जाती है सचिवालय। जलेब चौक में ये अपने को ध्यान में रखना है, सचिवालय की भी, भी की भी स्थापना सी बैरक में कर दी जाती है, सी स्कीम कॉलोनी में, ये अपने को ध्यान में रखना है। ये अपने अपना था वो था वो C scheme colony, C scheme colony Jaipur में, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये मुख्य बातें शामिल हो गई। तो मुख्य सचिव ये 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से अपना कार्यभार ग्रहण करते हैं और कब तक रहते हैं? ये 2 मई 1950 तक रहते हैं। कब तक रहते हैं? 2 मई 1950 तक रहते हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। और इसी समय ये तो पहले मुख्य सचिव थे, मुख्य सचिव फ़र्स्ट, उसके बाद में सेकंड मुख्य सचिव आते हैं वी नारायण, वी नारायण, ये अपने को ध्यान में रखना है। वी नारायण सेकंड आते हैं और ये कब से कब तक रहते हैं? 2 मई उन्नीस सौ उनचास से 1 सितंबर 1950 तक, ये अपने को ध्यान में रखना है। और फिर तीसरे कार्यकाल के लिए तीन नंबर, नंबर तीन पर कौन आते हैं? दोबारा के राधाकृष्णन आते हैं। कौन आते हैं? के राधाकृष्णन। के राधाकृष्णन आते हैं तीसरे नंबर पर। व्यक्तिगत रूप से तो दूसरे व्यक्ति है, परंतु नंबर के हिसाब से हिसाब से ये आते हैं तीसरे के राधाकृष्णन। कब से कब से कब से कब तक आते हैं? एक सितंबर 1950 से 31 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन तक। तो इनका कार्यकाल एक साथ रहता है, ये अपने को ध्यान में रखना है कि राजप्रमुख मान सिंह जी हो गए, उसी समय मनोनीत प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री हो गए। पूरे प्रशासन को चलाने के लिए कानून को सही ढंग से से जो है वो क्रियान्वयन के लिए सचिवालय की स्थापना की जाती है, जिसको सत्ता का हृदय कहते हैं। सचिवालय को क्या कहते हैं? सत्ता का हृदय कहते हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। और सचिवालय की स्थापना कब की जाती है? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। यानी मनोनीत प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री अपना पदभार सात अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को ग्रहण करते हैं और छह दिन बाद ये क्या करते हैं? सचिवालय की स्थापना करते हैं। कहां पर की जाती है? C scheme colony, Bhagwan Das barrack, भगवान दास बेरक जयपुर में की जाती है सचिवालय की स्थापना, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो जिस प्रकार भारत में जो है, जो मतलब विशेषता है, केंद्रीय शासन है, उसमें क्या कहा जाता है? मंत्रालय कहा जाता है। उसी तरीके से राजस्थान में क्या कहा जाता है? प्रशासनिक विभाग कहा जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है, प्रशासनिक विभाग। सेंटर में तो मंत्रालय कहा जाता है, मिनिस्ट्रेट कहा जाता है। उसी तरीके से राजस्थान में मंत्रालय ना कह करके क्या कहा जाता है? प्रशासनिक विभाग कहा जाता है। और प्रशासनिक विभाग का जो मुखिया होता है वो मंत्री कहलाता है और उसका जो जो होता है वो सचिव कहलाता है। उसी तरीके से सेक्रेटरीट का जो जो प्रधान होता है वो कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। और सेक्रेटरीट का जो जो होता है प्रधान वो होता है मुख्य सचिव। प्रशासनिक प्रधान होता है वो मुख्य सचिव होता है और राजनीतिक प्रधान होता है वो वो सीएम होता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। और राजस्थान में 1 नवंबर 1956 तक जब तक राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश लागू नहीं होती है तब तक ये जो है मुख्य सचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? केंद्र सरकार द्वारा, केंद्र द्वारा। ये अपने को ध्यान में रखना है। उसके बाद में इसकी जो नियुक्ति है वो मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है 1 नवंबर 1956 के बाद राज्य पुनर्गठन आयोग। और जो राज्य पुनर्गठन आयोग है वो कब होता है? 1 नवंबर 1956 से उसकी सिफारिशें लागू होती है और सातवां संविधान संशोधन होता है, सातवां संशोधन। इसके अंतर्गत इसके जो मुख्य होते हैं, मुख्य होते हैं वो कौन होता है? फजल अली, फजल अली। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो फजल अली जो जो होता है आयोग उसको बोलते हैं राज्य पुनर्गठन आयोग। अब उसके बाद में जो आगे की बात आती है कि जिस प्रकार सेंटर में केग होता है उसी तरीके से राजस्थान में भी महालेखाकार का पद होता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। जैसे सेंटर में क्या बोलते हैं? केग बोलते हैं, केग महालेखा परीक्षक, सेंट्रल ऑडिटर जनरल बोलते हैं जिसको महालेखा परीक्षक बोलते हैं। उसी की तर्ज पर राजस्थान में होता है महालेखाकार, महालेखाकार। तो राजस्थान में भी हीरालाल शास्त्री के टाइम में महालेखाकार जो है पद, वो ऑडिटिंग की, की, की व्यवस्था की जाती है। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो महालेखाकार कार्यालय कहां पर स्थापित किया जाता है? कार्यालय कहां पर स्थापित किया जाता है? ये अपने पास हो जाएगी चौथी कड़ी। कड़ी जोड़ रहे हैं अपन, चौथी कड़ी के रूप में अपने पास अपने पास आता है महालेखाकार कार्यालय। ये कहां पर स्थापित किया जाता है? City palace, city palace Jaleb Chowk, जलेब चौक, जयपुर। कहां पर स्थापित किया जाता है ये अपने को ध्यान में रखना है। महालेखाकार कार्यालय है वो सेंटर में जो केग है, यानी कि सेंट्रल ऑडिटर जनरल जो जो जिसको बोलते हैं महालेखा परीक्षक। महालेखा परीक्षक की तर्ज पर राजस्थान में भी लेखाओं की परीक्षा करने के लिए महालेखाकार कार्यालय की स्थापना की जाती है। कहां पर की जाती है? सिटी पैलेस जलेब चौक जयपुर में की जाती है। और महालेखा कार्यालय की स्थापना कब होती है? कब होती है? तो ये होती है एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। ये अपने को ध्यान में रखना है। कब होती है? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को होती है। यानी महालेखाकार का जो कार्यालय है वो वो राजस्थान के अंतर्गत है। कब स्थापित किया जाता है? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को किया जाता है। और और राजस्थान में प्रथम महालेखाकार प्रथम महालेखाकार प्रथम महालेखाकार प्रथम महालेखाकार कौन होते हैं? श्री रंग बिहारी मिश्र होते हैं। रंग बिहारी लाल को किसको बनाया जाता है? रंग बिहारी लाल को, श्री रंग बिहारी लाल को। तो ये अपने को, को जो कड़ी है वो मान सिंह फर्स्ट हो गए राजप्रमुख, मनोनीत प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री हो गए, इनके मुख्य सचिव के राधाकृष्णन रहे, वी नारायण रहे और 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 फिर दोबारा के राधाकृष्णन रहे। ये अपने को ध्यान में आ गया। तो ये कड़ी जुड़ गई राज्यपाल वाली, मुख्यमंत्री वाली और मुख्य सचिव वाली। और चौथी कड़ी के रूप में अपने पास कौन सा आता है? महालेखाकार आता है। तो महालेखाकार का जो कार्यालय है वो वो फिर कहां स्थापित किया जाता है? सिटी पैलेस जलेब चौक जयपुर में स्थापित किया जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। कब स्थापित किया जाता है? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को, उनचास को किया जाता है। और जो है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास से ही राजस्थान के प्रथम महालेखाकार किसको बनाया जाता है? रंग बिहारी लाल को बनाया जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट बात होगी। अब अपने पास पांचवी कड़ी कौन सी जुड़ती है? पांचवी कड़ी अपने पास जुड़ती है राजस्थान उच्च न्यायालय। राजस्थान उच्च न्यायालय। तो पांचवी कड़ी के रूप में अब अपना अध्ययन करेंगे राजस्थान उच्च न्यायालय का। ये अपने को मुख्य मुख्य कड़ियों को अपन जोड़ते हुए चलना है। और पांचवी कड़ी के रूप में पास अपने पास उभर कर आता है राजस्थान उच्च न्यायालय। तो राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना किसके समय में होती है ये अपने को पता ही चल गया कि हीरालाल शास्त्री के समय में होता है। राजप्रमुख है मानसिंह सेकंड होते हैं। तो अब राजस्थान उच्च न्यायालय के बारे में अपन अध्ययन करेंगे। तो राजस्थान उच्च न्यायालय है, उसका जो जो है वो गठन, उसके जो मूल रूल वर्तमान में जो है वो फॉलो हो रहे हैं, वो वो कौन से हो रहे हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन फॉलो फॉलो हो रहे हैं एट प्रेजेंट। राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन फॉलो हो रहे हैं और इसका गठन है वो राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत है, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो राजस्थान उच्च न्यायालय है वो जो वर्तमान में राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत कार्यरत है, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो अगर ये प्रश्न आए कि राजस्थान उच्च न्यायालय कौन से अधिनियम के तहत कार्य कर रहा है, तो ये राजस्थान कह सकते हैं और राज्य पुनर्गठन भी इसको कह सकते हैं। राजस्थान या राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत राजस्थान उच्च न्यायालय का गठन के जो नियम है वो अभी अभी है वो वर्तमान में चल रहे हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो अब क्या होता है कि राजस्थान का गठन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हो जाता है। ये तो ये अपने बात की राजस्थान हाईकोर्ट की। तो हाईकोर्ट के अंतर्गत राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत राजस्थान हाईकोर्ट का गठन किया गया है, ये अपने को ध्यान में रखना है। परंतु 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास के बाद में न्यायालय की व्यवस्था किस प्रकार चली, इसकी शुरुआत किस तरीके से होती है, इसका इतिहास क्या होता है, उसके बारे में अपन बात करते हैं। तो राजस्थान की राजधानी, एक तो राजधानी और एक उच्च न्यायालय। जब राजस्थान का गठन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हो जाता है तो दो प्रश्न बड़े महत्वपूर्ण रूप से उभर कर आते हैं कि एक तो राजस्थान की राजधानी राजधानी किसको बनाया जाए और एक राजस्थान का उच्च न्यायालय कहां पर स्थापित किया जाए। तो इस प्रश्न को हल करने के लिए ये क्या है कि जो है वो सभी नेता से एक, एक क्या बनाते हैं, कमेटी बनाते हैं। इस प्रश्न का हल करने के लिए क्या बनाते हैं, एक कमेटी बनाते हैं। और, और जो कमेटी बनाते हैं उसका अध्यक्ष किसको बनाया जाता है, अध्यक्ष बनाया जाता है बी आर पटेल को, बी आर पटेल को। यानी कि दो, दो मुद्दे, यानी राजस्थान की राजधानी कौन सी होनी चाहिए और जो राजस्थान का उच्च न्यायालय कहां पर होना चाहिए, इन दो समस्याओं को सुलझाने के लिए बी आर पटेल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया जाता है, यानी कि एक समिति बनाई जाती है।
समिति का गठन किया जाता है। उसके अध्यक्ष कौन होते हैं? बी आर पटेल होते हैं। और दो उसके सदस्य होते हैं, एक लेफ्टिनेंट जनरल पुरी, के सी पुरी, ये अपने को ध्यान में रखना है कि इसके दो सदस्य होते हैं, एक लेफ्टिनेंट जनरल के सी पुरी और एक होते हैं एस पी सिन्हा, एक होते हैं एस पी सिन्हा, दूसरे सदस्य होते हैं एस पी सिन्हा। तो राजस्थान की राजधानी कहां पर होगी, राजस्थान का उच्च न्यायालय कहां पर होगा, इस समस्या को हल करने के लिए बी आर पटेल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया जाता है और जिसके अध्यक्ष होते हैं बी आर पटेल और एक होते हैं लेफ्टिनेंट कर्नल केसी पुरी, उनके सदस्य होते हैं, और एक एसपी सिन्हा इसके सदस्य होते हैं। ये अपनी रिपोर्ट क्या करते हैं कि 27 मार्च उन्नीस सौ उनचास को देते हैं। रिपोर्ट कब देते हैं? 27 मार्च उन्नीस सौ उनचास को अपनी रिपोर्ट राजस्थान सरकार को सौंपते हैं। 30 मार्च को तो राजस्थान का गठन कर लिया जाता है, परंतु उससे पहले ये 27 मार्च उन्नीस सौ उनचास को अपनी रिपोर्ट सौंपते हैं कि राजस्थान की राजधानी कौन सी होगी और राजस्थान का उच्च न्यायालय कहां पर होगा। इस ये जो रिपोर्ट सौंपते ये जो रिपोर्ट सौंपते हैं उसके आधार पर क्या निर्धारित किया जाता है? राजधानी तो क्या होगी? जयपुर होगी। किस रिपोर्ट के आधार पर? बी आर पटेल की रिपोर्ट के आधार पर। और उच्च न्यायालय कहां पर होगा? जोधपुर होगा। उच्च न्यायालय कहां पर होगा? जोधपुर होगा। ये अपने को ध्यान में रखना है। राजस्थान का राजधानी और जो उच्च न्यायालय के लिए एक कमेटी गठन की जाती है, B R Patel committee. General K C Puri इसके सदस्य होते हैं, एसपी सिन्हा इसके सदस्य होते हैं। ये अपना रिपोर्ट 27 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान को सौंपते हैं और उसके आधार पर राजस्थान की राजधानी जयपुर निर्धारित किया जाता है और उच्च न्यायालय जोधपुर निर्धारित किया जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। अब आगे बात चलती है कि इसका इतिहास किस प्रकार से राजस्थान का उच्च न्यायालय का गठन किया जाता है, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले एक अध्यादेश जारी किया जाता है, राजस्थान उच्च न्यायालय अध्यादेश। तो सबसे पहला जो स्टेप है, प्रथम स्टेप है, वो उठाया जाता है कि राजस्थान उच्च न्यायालय एक अध्यादेश जारी किया जाता है। वो कब किया जाता है? 21 जून उन्नीस सौ उनचास को किया, दिया जाता है। कब दिया जाता है? 21 जून उन्नीस सौ उनचास को एक अध्यादेश जारी किया जाता है। और कौन करता है? राज्यपाल, यानी राजप्रमुख करते हैं। राजप्रमुख कौन है? मानसिंह सेकंड है। तो सबसे पहला स्टेप ये होता है कि राजस्थान उच्च न्यायालय अध्यादेश जारी किया जाता है। कब किया जाता है? 21 जून उन्नीस सौ उनचास को किया जाता है। ये सिर्फ याद रखने के लिए, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, परंतु अपने को इतिहास उसका ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आने की संभावना है। इस समिति के बारे में भी प्रश्न आने की संभावना है। राजस्थान उच्च न्यायालय का गठन किसके तहत किया गया है? पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत किया गया है। समिति ये बी आर पटेल समिति किस से, ये ये है, वो किससे रिलेटेड है? ये प्रश्न आने की संभावना आया हुआ भी है। ये अपने को ध्यान में रखना है। राजस्थान उच्च न्यायालय अध्यादेश कब से जो जो है वो सर्वप्रथम कब जारी किया जाता है? इक्कीस जून उन्नीस सौ उनचास को किया जाता है। फिर अधिसूचना जारी की जाती है सेकंड स्टेप में। अधिसूचना, वो 25 जून उन्नीस सौ उनचास को जारी की जाती है। ये अपने को ध्यान में रखना है। अब क्या है कि राजस्थान जो है उच्च न्यायालय का उद्घाटन कब किया जाता है? ये तिथि इंपॉर्टेंट है। यानी यहाँ से कार्य राजस्थान उच्च न्यायालय अपना अधिकार, जो है वो, जो वो कार्य अपना प्रारंभ कर देते हैं, उद्घाटन। उद्घाटन कब किया जाता है? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। कहां पर किया जाता है? जोधपुर में। कहां पर किया जाता है? जोधपुर में। कौन करता है? राजप्रमुख। राजप्रमुख मानसिंह। मानसिंह सेकंड, ये अपने को ध्यान में रखना है। इसका उद्घाटन 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। तो राजस्थान उच्च न्यायालय के अंतर्गत जो सबसे महत्वपूर्ण तिथि निकल कर आती है वो कौन सी हो जाती है? यानी इस दिन से राजस्थान उच्च न्यायालय अपना कार्य प्रारंभ कर देता है, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। ये अपने को ध्यान में रखना है। अब उसका जो प्रधान पीठ है वो तो जोधपुर में स्थापित कर ली जाती है राजस्थान उच्च न्यायालय की, और उसकी चार पीठें और स्थापित की जाती है। प्रधान पीठ जोधपुर, चार पीठ और स्थापित की जाती है। चार पीठें का मतलब हो गया बेंच, इसकी जो जो है वो बेंचें भी स्थापित की जाती है। एक जयपुर में, दूसरी कोटा में। ये अपने को ध्यान में रखना है कि जब राजस्थान उच्च न्यायालय का उद्घाटन 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किया जाता है तो उसकी पांच पीठें कार्य करती है, जोधपुर, जयपुर, कोटा, बीकानेर और उदयपुर। ये प्रश्न 2021 में कांस्टेबल में पूछा भी गया 2022 में। ये अपने को ध्यान में रखना है। इस प्रकार के से प्रश्न पूछे जाते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो बातें कौन कौन सी निकल के आई? राजस्थान उच्च न्यायालय का जो गठन है वो किसके तहत किया जाता है? राज्य पुनर्गठन आयोग का जो अधिनियम है उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनचास के तहत अपना जो कार्य है वो कार्य जो संचालन है वो हो रहा है राजस्थान उच्च न्यायालय का। ये बात एक नंबर बात होगी। दूसरी बात हमें ध्यान में रखनी है कि राजस्थान उच्च न्यायालय का जो पहला आदेश है वो प्रथम चरण के अंतर्गत 21 जून उन्नीस सौ उनचास को इक्कीस इक्कीस जून उन्नीस सौ उनचास को अध्यादेश जारी किया जाता है। फिर इसकी फिर इसकी जो अधिसूचना है वो 25 जून उन्नीस सौ उनचास को जारी की जाती है। और उद्घाटन कब किया जाता है? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किया जाता है। कौन करते हैं? मानसिंह सेकंड करते हैं, जो कि राजप्रमुख है। और कहां पर करते हैं? जोधपुर में करते हैं। कितनी पीठ है? चार पीठ है प्लस एक प्रधान पीठ है। मुख्य पीठ कौन सी होगी? ये मुख्य पीठ जोधपुर, जयपुर, कोटा, बीकानेर और उदयपुर। ये प्रश्न आ चुका है, ये अपने को ध्यान में रखना है। इन सबसे प्रश्न पूछा जा चुका है, ये प्रश्न भी आया हुआ है, ये प्रश्न आ चुका है। अब ये बात आती है कि जब 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना होती है और उसका उद्घाटन होते हैं, तब न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है, जज कितने होते हैं उसमें? जजों की अगर बात करें न्यायाधीशों की, तो 11 प्लस एक, यानी 11 तो अन्य न्यायाधीश प्लस एक मुख्य न्यायाधीश, मुख्य जज, मुख्य न्यायाधीश। अब अपने को ध्यान में रखना है कि ये संख्या याद रखनी है, यहां से भी प्रश्न आया हुआ है, कितनी संख्या रहती है और कितनी संख्या क्या से होती है। तो सबसे पहले बात आती है कि मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया जाता है। मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश बनाया जाता है कमलकांत वर्मा को। कब बनाया जाता है? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किसको बनाया जाता है? कमलकांत वर्मा को, प्रथम प्रथम मुख्य न्यायाधीश, के के वर्मा भी जिसको बोल सकते हैं। ये प्रश्न भी आ चुका है। ये सब प्रश्न आए हुए हैं, वही अपन बात को कड़ी को जोड़ करके लेके आ रहे हैं भी किस तरीके से ये अपने को याद रखना है कि कमलकांत वर्मा, जजों की संख्या कितनी हो जाती है? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को बारह न्यायाधीश शपथ लेते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। ग्यारह तो अन्य न्यायाधीश प्लस एक मुख्य न्यायाधीश शपथ लेते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। और प्रथम मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया जाता है? कमलकांत वर्मा को बनाया जाता है। और ये उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास से चौबीस जनवरी चौबीस जनवरी 1950 तक अपना कार्यभार ग्रहण करते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश के अंतर्गत ये अपने को ध्यान में रखना है कि इसकी पांच पीठें हो जाती है, प्रधान पीठ जोधपुर, जयपुर, कोटा, बीकानेर और उदयपुर। बारह जज, ग्यारह प्लस एक, ग्यारह अन्य न्यायाधीश प्लस एक मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन शपथ लेते हैं? कमलकांत वर्मा लेते हैं, जिसको के के वर्मा कह सकते हैं। कब लेते हैं? उनतीस अगस्त उनचास को अपना अपने जो है वो वो लेते हैं पद की शपथ। और कब से कब तक रहते हैं? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास तक रहते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। अब ये कमलकांत वर्मा है, इनके बारे में एक तथ्य ध्यान रखना है अपने को। ये इलाहाबाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रह चुके थे, मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो राजस्थान के जो पहले न्यायाधीश थे कमलकांत वर्मा, वो क्या है कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के भी मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। इस प्रकार के तथ्य rpsc आजकल पूछती है, अपने को इस बात का ध्यान रखना है। तो फिर इनके बारे में एक मुख्य तथ्य उभर कर आता है कि ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय के भी मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। अब अपने पास पांचवी कड़ी के अंतर्गत व्यक्तियों के नाम के बारे में अपने पास कौन सा नाम जुड़ गया? पांचवा के के वर्मा, हीरालाल शास्त्री, मानसिंह, के राधाकृष्णन, तीन नाम। चौथा वी नारायण, महालेखाकार रंग बिहारी लाल और के के वर्मा मुख्य न्यायाधीश। इस प्रकार की कड़ी को जोड़ते हुए अपने को चलता है, चलना है कि किस समय में क्या करें। अब ये तो हो गए मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश के अलावा और 11 न्यायाधीश और शपथ लेते हैं। पिछली बार असिस्टेंट प्रोफेसर का जो पेपर हुआ था उसमें यह प्रश्न आया था जिसकी कोई जल्दी सी कल्पना भी नहीं, नहीं की जा सकती। भी 11 के जो नाम है वो भी याद रखने के लिए rpsc गड़े मुर्दे उखाड़ रही है, ये मैं ये कह रहा हूं। तो इसी प्रकार से जो पुरानी महत्वपूर्ण बातें, ये मुख्य बातें हैं क्योंकि ये इतिहास है। तो राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश में 11 न्यायाधीश कौन-कौन से होते हैं? 11 न्यायाधीश यानी 11 जज, जज कौन-कौन से हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो 11 जो है वो न्यायाधीश कौन-कौन से शपथ लेते हैं उनका नाम अपने को ध्यान में रखना है और, और कौन से जगह से थे ये भी अपने को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि सबसे पहले है लाला नवल किशोर। सबसे पहले कौन है? लाला नवल किशोर। ये कहां से थे? जोधपुर से। ये अपने को ध्यान में रखना है कि जिन न्यायाधीशों ने 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को शपथ ली उसमें सबसे पहले तो थे कमलकांत वर्मा और उसके बाद में 11 न्यायाधीश और शपथ लेते हैं और कौन सी जगह से ये भी अपने को ध्यान में रखना है कि लाला नवल किशोर। और ये प्रश्न कब आया था? असिस्टेंट प्रोफेसर में, असिस्टेंट प्रोफेसर 2021 में यह प्रश्न आ चुका है, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो लाला नवल किशोर कहां से है? जोधपुर से, ये अपने को ध्यान में रखना है। अमर सिंह जसोल दूसरे हैं, अमर सिंह जसोल, ये भी कहां से है? जोधपुर से है, ये अपने को ध्यान में रखना है। कंवरलाल बाफना, ये अपने को ध्यान में रखना है। तीसरा है कंवरलाल बाफना, और ये कहां से है? जयपुर से है। ये अपने को ध्यान में रखना है। कंवरलाल बाफना जयपुर से है। मोहम्मद इब्राहिम चौथे है, मोहम्मद इब्राहिम, मोहम्मद इब्राहिम, मोहम्मद इब्राहिम, ये अपने को ध्यान में रखना है कि मोहम्मद इब्राहिम भी कहां से? जयपुर से। मोहम्मद इब्राहिम ये भी जयपुर से हैं। तो लाला नवल किशोर जोधपुर से, अमर सिंह जसोल जोधपुर से, कंवरलाल बाफना जयपुर से, मोहम्मद इब्राहिम जयपुर से। और अब है जवान सिंह राणावत, जवान सिंह राणावत, जवान सिंह राणावत, ये है उदयपुर से। पांचवा, पांचवें जो, जो है वो न्यायाधीश जवान सिंह राणावत कहां पर है? कहां से? उदयपुर से है। छठ शार्दुल सिंह मेहता, शार्दुल सिंह मेहता भी कहां से है? उदयपुर से है। ये अपने को ध्यान में रखना है, उदयपुर से है। छह हो गए। और स-, नंबर सात पे जो बूंदी से है दुर्गा शंकर दवे, ये अपने को ध्यान में रखना है। दुर्गा शंकर, दुर्गा शंकर दवे, ये कहां से है? बूंदी से है, ये अपने को ध्यान में रखना है। आठवें नंबर पर अपने पास आ जाएंगे, सात आ गए। आठवें नंबर पर अपने पास के के शर्मा भरतपुर से, ये अपने को ध्यान में रखना है। के के शर्मा भरतपुर से। नौवें नंबर पर अपने पास कौन से हो जाते हैं? त्रिलोकचंद दत्त, त्रिलोकचंद दत्त, त्रिलोकचंद दत्त, ये है बीकानेर से, ये है बीकानेर से। और दसवें नंबर पर अपने पास कौन हो जाते हैं? केशव चंद गुप्ता, केशव चंद गुप्ता कोटा से, केशव चंद गुप्ता कोटा से। आनंद नारायण कौल, ये कहां से? अलवर से। ये अपने को ध्यान में रखना है। अब अपने पास कौन कौन से नाम आ गए? एक तो मुख्य न्यायाधीश के के वर्मा हो गए। कब शपथ लेते हैं ये? शपथ वाला दिन तो अपने को ध्यान रखना ही रखना है, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास, जिसको राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना और उद्घाटन दिवस माना जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। के के वर्मा शपथ लेते हैं, कब से कब तक रहते हैं? 24 जनवरी 1950 तक रहते हैं, ये अपने को ध्यान में रखना है। और इनके साथ 11 न्यायाधीश और शपथ लेते हैं, और कौन से कहां से आते हैं? लाला नवल किशोर जोधपुर से, अमर सिंह जसोल जोधपुर से, कंवरलाल बाफना जयपुर से, मोहम्मद इब्राहिम जयपुर से, जवान सिंह राणावत उदयपुर से, सादुल सिंह मेहता उदयपुर से। और अपने पास सातवें हैं दुर्गा शंकर दवे बूंदी से, के के शर्मा भरतपुर से, त्रिलोकचंद दत्त बीकानेर से और केशव चंद गुप्ता कोटा से, आनंद नारायण कौल अलवर से। ये अपने को नाम याद रखने हैं क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर 2021 में ये प्रश्न आ चुका है और आने की आगे भी संभावना रहेगी, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये हो गए। और ये जो अपने थे के के वर्मा, ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके थे, ये अपने को ध्यान में रखना है। अब बात आती है कि 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो जाता है, ये अपने को ध्यान में रखना है। ये 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो जाता है और संविधान लागू होने के बाद में राजस्थान है वो बी श्रेणी का राज्य बनता है, बी श्रेणी का राज्य बनता है। तो 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो जाता है और राजस्थान का विधिवत उद्घाटन है वो राजस्थान में विधिवत रूप से भी 26 जनवरी 1950 को दिया जाता है और राजस्थान बनता है बी श्रेणी का राज्य। तो बी श्रेणी के राज्य के अंतर्गत संविधान में प्रावधान किया गया था, संविधान में न्यायाधीश से संबंधित जो, जो था राजस्थान उच्च न्यायालय से, से जो रिलेटेड प्रावधान था वो किया गया था कि वहां पर क्या होंगे, छह अन्य न्यायाधीश प्लस एक मुख्य न्यायाधीश होगा। तो राजस्थान के अंतर्गत कितने थे, 11 प्लस एक थे। तो जब 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होता है और 20 श्रेणी के लिए ये वाला प्रावधान था कि छह, छह तो होंगे अन्य न्यायाधीश और एक होगा मुख्य न्यायाधीश। तब क्या करते हैं कि मुख्य न्यायाधीश सहित छह न्यायाधीश अपना त्याग पत्र दे देते हैं, कमलकांत वर्मा सहित ये अपना जो सात छह न्यायाधीश है वो अपना त्याग पत्र कब देते हैं, 24 जनवरी 1950 को, यानी 26 जनवरी से दो दिन पहले ये अपना त्याग पत्र दे देते हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो 26 जनवरी, 24 जनवरी 1950 को ये अपना त्याग पत्र दे देते हैं। और दूसरे न्यायाधीश के रूप में, दूसरे न्यायाधीश, पहले न्यायाधीश तो के के वर्मा हो गए, दूसरे न्यायाधीश राजस्थान हाईकोर्ट के दूसरे मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन आते हैं? फिर बीच में काफी समय तक स्थान खाली रहता है, मुख्य न्यायाधीश का स्थान खाली रहता है, ये अपने को ध्यान में रखना है कि लगभग एक वर्ष तक मुख्य न्यायाधीश के पद के ऊपर रिक्त स्थान रहता है और, और फिर उनकी जगह क्या है कि अलग-अलग कार्यवाहक न्यायाधीश अपना कार्य करते हैं, मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक के रूप में अपना कार्य करते हैं। उसके बाद में दूसरे जो मुख्य न्यायाधीश है वो राजस्थान में हीरालाल शास्त्री के टाइम में या मानसिंह सेकंड के टाइम में किसको बनाया जाता है? कैलाशनाथ वांचू को बनाया जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है, कैलाशनाथ, कैलाशनाथ वांचू। कमलकांत वर्मा के के, ये अपने को ध्यान में रखना है। पहला न्यायाधीश भी के से और दूसरा भी के के, तो दोनों के दोनों न्यायाधीश किससे है? कैलाशनाथ वांचू को बनाया जाता है। ये अपने को ध्यान में रखना है। ये कब से कब तक रहते हैं? ये रहते हैं 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से, ये रहते हैं 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से 10 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन तक। कब से कब तक रहते हैं? 10 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन तक रहते हैं। तो हीरालाल शास्त्री के टाइम में दो मुख्य न्यायाधीश, एक के के वर्मा और दूसरे कैलाशनाथ वांचू। इनका कार्यकाल 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से 10 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन तक, लगभग 7 वर्ष। और ये राजस्थान का जो न्यायाधीश है उसके इतिहास में सबसे लंबा मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यकाल है, ये अपना ध्यान में रखना है। इनका एक पॉइंट क्या निकल के आता है? सर्वाधिक लंबा कार्यकाल 7 वर्ष। तो ये प्रश्न भी आ सकता है कि राजस्थान में मुख्य न्यायाधीश के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा? कैलाशनाथ वांचू का रहा। ये अपने को ध्यान में रखना है। ये लोकसभा सदस्य भी रह, रह चुके थे, लोकसभा सदस्य भी रह चुके थे। कैलाशनाथ वांचू लोकसभा सदस्य भी रहे थे, ये अपने को ध्यान में रखना है। कैलाशनाथ वांचू स्वतंत्रता सेनानी भी रहे, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे, ये अपने को लोकसभा सदस्य भी रहे, वकील नहीं थे ये, फिर भी इनको न्यायाधीश बनाया गया, मुख्य न्यायाधीश बनाया गया था। सर्वाधिक लंबा कार्यकाल इनका है, लोकसभा सदस्य भी रहे, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे, ये आईसीएस अधिकारी भी थे, ये आईसीएस अधिकारी भी रहे थे, आईसीएस अधिकारी भी रहे थे। ये भी अपने को ध्यान में रखना है, ये फैक्ट अपने को ध्यान में रखना है। और अगला फैक्ट इसके बारे में है, ये भारत के मुख्य न्यायाधीश भी रहे, भारत के supreme court SC, supreme court के, भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, के दसवें मुख्य न्यायाधीश, दसवें मुख्य न्यायाधीश भी रहे। ये इनके बारे में अपने को फैक्ट ध्यान रखना है कि कैलाशनाथ वांचू 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से 31 अगस्त 10 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन तक, यानी सर्वाधिक लंबा कार्यकाल रहा। लोकसभा सदस्य भी रहे, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे, आईसीएस अधिकारी भी रहे और भारत के सुप्रीम कोर्ट के सर्वोच्च न्यायालय भारत के दसवें मुख्य न्यायाधीश भी रहे। ये अपने को ध्यान में रखना है। और स्वतंत्रता के बाद जो विधि आयोग बना, यानी भारत स्वतंत्र हुआ और स्वतंत्रता के बाद बने प्रथम विधि आयोग, स्वतंत्रता के बाद में जो प्रथम विधि आयोग बना, प्रथम विधि आयोग अपन कह सकते हैं, प्रथम विधि आयोग के सदस्य भी रहे। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो कैलाशनाथ वांचू के, बा, के बारे में कौन कौन से मुख्य फैक्ट आ गए? राजस्थान के दूसरे मुख्य न्यायाधीश रहे। कब से कब तक रहे? 2 जनवरी इक्यावन से 10 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन तक रहे। सर्वाधिक लंबा कार्यकाल सात वर्ष का इनका रहा। लोकसभा के सदस्य भी रहे, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे, आईसीएस अधिकारी भी रहे और भारत के दसवें मुख्य न्यायाधीश भी रहे सुप्रीम कोर्ट के। और स्वतंत्रता के बाद जो बना विधि आयोग, स्वतंत्रता के बाद जो विधि आयोग बना, जिसको अपन कह सकते हैं स्वतंत्रता के बाद बनने वाला प्रथम विधि आयोग के भी ये सदस्य रहे। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये कड़ी के अंतर्गत अपन ने राजस्थान उच्च न्यायालय को जोड़ लिया है। अगली कड़ी के अंतर्गत अपन उस समय में, उस समय में हीरालाल शास्त्री के समय में और मान सिंह के सेकंड के समय में जो rpsc की स्थिति है वो क्या रहती है, वो अगले वीडियो में अपन पढ़ेंगे। rpsc की स्थिति क्या रहती है। जय हिंद, जय भारत।